मेरा राजा बेटा इंजीनियर बनेगा। जी हाँ, FIRST YEAR वाले बंदे, अपने मम्मी पापा की जुबान से ये बात आपने जरूर सुनी होगी और ये सुनते सुनते राजा बेटा बड़ा भी हो गया और मजाक मजाक में वो ENGINEERING कॉलेज भी पहुंच गया। जनाब, आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी होने दो, आपकी कॉलेज कोई भी होने दो, इवन if आपकी स्टेट कोई भी होने दो, आप कौन से भी राज्य से होने दो, फर्क नहीं पड़ता जनाब। लेकिन FIRST YEAR वाले बंदे, आपकी UNIT TEST, आपकी INSEM, आपकी मिड सेम, जो भी आप कहो, वो कुछ दिनों में चल के चल के आ रही है। तो चलिए इस UNIT TEST के दौरान पहले ये तीन चीजें बहुत ध्यान से याद रखना है। पहली तीन चीजें बताने वाला हूं, चार, लेकिन पहली तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड स्पेशली जो SECOND YEAR वाले बंदे देख रहे हैं उनके लिए भी ये चीजें बहुत ज्यादा यूजफुल है, क्योंकि कुछ बच्चे डिप्लोमा से आए हैं और कुछ बच्चे FIRST YEAR to SECOND YEAR में गए हैं, लेकिन ये चीजें सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, स्वागत नहीं करोगे इस बाबा जी का आपकी दरबार के अंदर। एब्सोल्युटली अपने चैनल को, जी हाँ, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने दोस्तों के साथ जितना चाहिए उतना शेयर करिए, वो तो एब्सोल्युटली फ्री है। और नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना यो यो, कम ऑन, जरूर बताना यो यो। तो चलिए, कौन सी ऐसी चार चीजें हैं जो अपनी UNIT TEST के लिए भारी भरकम इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं आज सबसे पहले सिलेबस। आपकी यूनिवर्सिटी, देखो क्या होता है, कई कई कॉलेजेस उसकी UNIT TEST के लिए सिलेबस को डिफाइन कर लेते हैं। अब कुछ कॉलेजेस दो चैप्टर्स रखते हैं, कुछ कॉलेजेस तीन रखते हैं। तो सबसे पहले UNIT TEST से पहले उस UNIT TEST के लिए, उस INSEM के लिए क्या सिलेबस है वो ढंग से जान लो, पहले समझ लो सिलेबस को कि हाँ जनाब दो चैप्टर करने, ठीक है, तो मैं पहले दो चैप्टर के ऊपर ही फोकस करूंगा, पूरा यूनिवर्सिटी में सिलेबस क्या है वो बाद में देख लेंगे, उसके लिए बाबा जी है, चिंता मत करो, ठीक है। तो सिलेबस को जान लो, अपने कॉलेज टीचर्स के साथ डिस्कस करो कि सर मैम कौन सा सिलेबस आने वाला है, कौन से चैप्टर से क्वेश्चन ज्यादा आने की चांसेस है, उतना तो बता दो, हम पहली दफा ENGINEERING के लिए बैठ रहे हैं, तो जरूर उनके साथ ये डिस्कस करिए। नेक्स्ट चीज बताने जा रहा हूं, क्वेश्चन बैंक। कई सारे कॉलेजेस ऐसे हैं, इवन if कई सारी यूनिवर्सिटीज हमने देखी है कि वो बिल्कुल भी ऑफिशियल क्वेश्चन बैंक को रिलीज करते हैं। वो इसलिए रिलीज कराया जाता है जस्ट because बच्चों के ऊपर ज्यादा बर्डन ना हो, क्योंकि अभी अभी कॉलेज में आए हैं और तुरंत UNIT TEST दे, UNIT TEST देना, उसके भी मार्क्स फाइनल एग्जाम में कंसीडर होना ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है एंड इसलिए क्वेश्चन बैंक को रिलीज करते हैं। और कुछ कॉलेजेस तो बल्ले बल्ले करते हैं, जो देंगे वही आते हैं। तो क्वेश्चन बैंक हक से मांगना अपने कॉलेज प्रोफेसर्स के साथ, या फिर अपनी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके चेक करो, कॉलेज की वेबसाइट पे जाके चेक करो कि फर्स्ट UNIT TEST के लिए कोई क्वेश्चन बैंक रिलीज हुई है क्या। ओके, और वो क्वेश्चन बैंक को ढंग से प्रिपेयर करना, थियरी और डेरिवेशन प्रैक्टिस करो, न्यूमेरिकल्स घीस घीस के प्रैक्टिस करो, एक एक न्यूमेरिकल उस क्वेश्चन बैंक का आपको आना चाहिए। समझ रहे हैं मेरी बात को? नेक्स्ट, पेपर पैटर्न। भैया सारी यूनिवर्सिटीज का पेपर पैटर्न डिफरेंट होता है। मैंने ऐसी यूनिवर्सिटीज देखी है जिनकी INSEM में या फिर मिड सेम में या फिर UNIT TEST में, मैंने कहा ना जो भी बोलूं, उधर एमसीक्यू आते हैं। जी हाँ, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसे होते हैं सीधा पांच पांच मार्क के पांच सवाल दे देते हैं, चार सवाल दे देते हैं, या फिर छह सवाल देंगे, कोई भी चार सॉल्व करो। तो पेपर पैटर्न को पहले ध्यान से पूछ लो, सारा सब कुछ कॉलेज में ही पूछने का, क्योंकि क्या होता है आप हमसे पूछोगे, हम कुछ स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज के पीवाईक्यू आपको जरूर भेजेंगे, लेकिन क्या होता है अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार हर यूनिट, हर यूनिवर्सिटी की पेपर पैटर्न चेंज होने की चांसेस है। इसलिए अपने कॉलेज प्रोफेसर से पूछो, क्योंकि ज्यादातर यूनिवर्सिटीज के कॉलेज प्रोफेसर्स ही आपकी UNIT TEST की पेपर को सेट करते हैं। तो जरूर उनके साथ पेपर पैटर्न क्या होगा, सर मैम पेपर पैटर्न बता दो, ओहो हो इंपॉर्टेंट है, जरूर बताएंगे। समझ रहे हो, प्रोफेसर दिल के बहुत अच्छे होते हैं, जरूर बताएंगे, चिंता मत करो, ठीक है। And the last but not the least, ये तीन चीजें तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन लास्ट चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भैया, गुड सीजीपीए जरूरी है। इसका मतलब ये बनता है कि आपकी यूनिवर्सिटी की एग्जाम तो होने वाली है, कुछ यूनिवर्सिटी की 80 मार्क्स के, कुछ यूनिवर्सिटी की 60 मार्क्स की है, लेकिन सबके लिए ये जो UNIT TEST है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये UNIT TEST में जो मार्क्स मिलेंगे वो आपके फाइनल मार्क्स के साथ जोड़ा जाएगा और फिर जाके आपके पॉइंटर सीजीपीए निकाले जाएंगे। और ये फाइनल सीजीपीए आपके फाइनल कैंपस के लिए, आपकी जॉब्स रिक्रूटमेंट के लिए, आपकी फर्दर स्टडीज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैंने लिखा है गुड सीजीपीए जरूरी है। तो गुड सीजीपीए के लिए पहले यूनिवर्सिटी एग्जाम में स्कोर करना पड़ेगा और उसके साथ साथ UNIT TEST में भी स्कोर करना पड़ेगा। तो चलो पहले पड़ाव के बारे में सोचते हैं, पहले जो अपना स्टेप है उसके बारे में सोचते हैं कि UNIT TEST में मार्क्स कैसे लाया जाए, उसके लिए क्या-क्या किया जाए, और वो सारा सब कुछ आज के सेशन में मैंने बताया। और उसके साथ साथ आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी होने दो जनाब, कोई भी होने दो, चैप्टर का नाम सीधा डालो, सामने अपना नाम लिखो, बाबा जी बल्ले बल्ले, पूरे सारे FIRST YEAR के चैप्टर्स अपने बिल्कुल भी यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। इवन इफ SECOND YEAR के भी चैप्टर्स अवेलेबल है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिजिक्स, मैकेनिक्स, बी डबल ई, ये तीनों सब्जेक्ट अपने FADU ENGINEER Channel पे आ रहे हैं। Discrete mathematics FADU ENGINEER Channel पे आ रहा है, electrical networks FADU ENGINEER Channel पे आ रहा है, मैथमेटिक्स 1 और मैथमेटिक्स 3 इस चैनल पे आपको मिल रहा होगा। तो इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पढ़ाई को शुरू कर देना है। और हाँ, आपके रिस्पेक्टिव WhatsApp Group को जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि वहां पे बाबा जी की क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगी, नोट्स आपको मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं उस WhatsApp Group में और अपने नेक्स्ट सेशन के अंदर ही इधर ही। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.